हेलो बच्छो आज हम CVSC Board exam 2022-2023 के लिए MCQ करने जा रहे हैं और बेटा ये MCQ आपके chapter matices से है matices से मैं यहाँ पे MCQ ले रहा हूँ और सारे के सारे very very important है पिछली सालों में कुछ MCQ आये भी थे वो भी मैं करवा रहा हूँ और बेटा मैं हर type का यहाँ पे आपको MCQ करवाने वालो हूँ मानलों आप ये करते जाते हो तो ये सोच लो कि आपसे exam में question आराम से हो जाएगा ठीक है तो पहला question मैं ले रहा हूँ फिलाल if a is a square matrix such that a square is equal to a then i plus a का whole cube minus 7a is equal to तो यहाँ पे i identity matrix है a आपका square matrix है given क्या है a square is equal to a a square is equal to a और आपको बेटा इसकी value बताने इन में से क्या हीगी तो सबसे पहले मैं i plus में i plus में a का whole cube लिख लेता हूँ और minus में 7ab इसको मैं solve करना start करता हूँ उसका use करूँगा और फिर मैं बता दूँगा कि option अपना कौन सा right है तो बेटा i plus a का whole cube हूँ solve करते हैं तो बेटा यह सीधा सीधा formula है a cube अना formula है लगा दो कोई tension मतलो a cube plus में b cube plus में 3a square b 3a square b plus में 3ab square minus में 7a बिना सोचे संजे a plus b का whole cube का formula लगा दो हमने लगा दिया i cube बेटा i into i b i होता आपको पता हो i into i i होता है अगर मैं i cube की बात करूँ तो क्या कहोगे sir i into i into i है सरी अब भी i into i तो i होता है into में वो वाला i है अब ये i into i भी क्या होगा i तो कुल मिला के ये i बन चुका ठीक है a cube a cube की बात करते हैं हम a cube को a square into a लिख सकते हैं बिल्कुल sir a square की value a है तो मैं यहाँ पे a into a लिख सकता हूँ बिल्कुल sir a into a a square बन गया बिल्कुल sir और a square तो a है a square तो a है तो कुल मिला के ये आपका a बन गया पलस में 3 into में i square में बता चुका हूँ a square बता क्या चुका हूँ, given है, a square आपका a है, minus में 7a, minus में 7a, अगला step लेता हूँ, अगला step, तो यह भाई तुम्हारा i है, i रहेगा, plus में a है, a ही रहेगा, plus में मैं आपको बता दू, i into a, identity matrix की square matrix के साथ multiply, आपका square matrix आता है, यह आपको अच्छे से मालूम होना चाहिए, तो 3 into i into a, 3a हो जाएगा, plus में 3 into i into a, फिर 3a हो जाएगा, क्योंकि यह भी i into a है, minus में 7a, तो बेटा ध्यान से देखिएगा, यह आपका i है, a plus 3a, 4a, 4a plus 3a, 7a, 7a minus 7a, 0, आपका क्या बना सारा, 0 बना, 0 matrix बना, और i में जब आप 0 matrix जोड़ोगे, तो i बचेगा, i में जब आपका 0 matrix जुड़ेगा, तो i बचेगा, यह देखू, यह आपका plus का 7a था, वो आपका minus 7a था, तो 0 matrix आएड करने पे, i में 0 matrix जोड़ोगे, तो i बचेगा, option d बेटा, यहाँ पर आपका सही होता है, option d बेटा, सही होता है, मैं सारे type के question करवाने वाला हूँ, अ session में पूछा था, तो बेटा, CVSC question repeat नहीं करता है, पर concept जरूर होई देता है, जिस concept पे पिछली सालों में पूछे है, ठीक है, तो MCQ अभी पूछने लगा है CVSC, तो आपको पता होना चाहिए, कि इन concept पे question आ सकता है, तो यह second type है, सारे type के question में आपको फटा-फट से करवान आने वाला हो, ध्यान से एक-एक समझिएगा, तो बेटा, यहाँ पे A matrix दिया है, A square is equal to 3i दिया है, आपसे पूछा है, इन में से कौन सा अपना option right है, तो बेटा, A आपके पास matrix है, A square is equal to 3i given, तो मैं A square is equal to 3i लेके चलता हूँ, और यह relation साइद मिल जाए, क्योंकि यह relation ए A square मदर A into A, तो पहले A लिखो, alpha, beta, gamma, minus alpha, फिर A लिखो, alpha, beta, gamma, minus alpha, और उधर आप लिखो 3i, तो 3 into में 1, 0, 0, 1, identity matrix भी 2 by 2 का लेना है, क्योंकि A matrix आपके पास 2 by 2 का है, तो बेटा, फिल हाग मैं multiply गरदा हूँ, multiply आपको पता है, row by column होती है, multiply row by column होती है, पहली row की पहले करेंगे, alpha square, alpha की alpha से alpha square, plus beta, gamma, beta, gamma हो चुकी multiply, अब पहली row की, पहली row की, दूसरे column से होगी, alpha, beta, alpha, beta, minus में, beta, alpha, g, sir, g, sir, अब बही, दूसरी row की पहले column से होगी, row by column, पहली row की पहले column से, फिर दूसरे से, अब दूसरी row की पहले column से, फिर दूसरे column से, तो गामा, माइनस में अल्फा गामा अब इसके उसके साथ गामा बीटा गामा बीटा माइनस माइनस प्लस का अल्फा स्क्वार उधर बेटा आपका आ रहा है तीन अंदर जाएगा 3, 0, 0, 3 तुम आपको बता दो ये 0 बन चुका कटके ये 0 बन चुका ये भी कटके बेटा 0 बन चुका और जब आप इनको compare करोगे बच्चो जब आप इनको compare करोगे तो भई ये compare करने पे अल्फा स्क्वार प्लस में बीटा गामा अल्फा स्क्वार प्लस में बीटा गामा is equal to 3 मिल रहे तो बेटा compare करने पर आपको यह मिल रहा alpha square plus beta gamma is equal to 3 तो भी यह यह आप check करो यह check करो कहा सिक है alpha square गोला plus beta gamma is equal to 3 गोला, alpha square यह रहा beta gamma यह रहा हर एक में alpha square beta gamma है तो एक काम करता हूँ, मैं उस side एक side 0 करता हूँ मैं इसको इधर लाता हूँ तो alpha square plus beta gamma minus 3 is equal to 0 अब check करता हूँ, कोई option बनता है, अब भी कोई option नहीं है क्योंकि 3 आपके plus के है तो मैं दोनों side minus multiply करता हूँ तो beta minus multiply करोगे तो plus का तो 3 हो गया minus का alpha square हो गया minus का beta gamma is equal to 0 अब check करते हैं, 3 minus alpha square minus beta gamma is equal to 0 option secret है तो थोड़ा सा beta इन पर ध्यान देना है थोड़ा सा ध्यान देना है मैं आपको हर type के question फिलाल करवा रहा हूँ बेटा ये करो इंपोटेंट है बेटा अपना next question देखते हैं ये भी बहुत प्यारा question ये भी CVSC ने 2021 से 22 एक्जाम में दिया था तो यहाँ पर बोड़ है कि ता number of all possible matrices of order 2 by 3 with each entry 1 or 2 inch आपको वो सारे matrices बताने हैं जो 2 by 3 order के हो और उनकी entries या 1 or 2 हो उनकी entries के 1 or 2 हो तो मैं देखो कैसे करूँ है इस question को very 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 important तो पहले 2 by 3 का matrix बनाते है जिसमें 2 row हो और 3 column 2 row 3 column matrix ऐसा होता है 3 column हो चुके और 2 row हो चुके अब आपको करना क्या है यह equation permutation का है arrangement का है किसका है बेटा? arrangement का तो आपको 2 by 3 का एक matrix बनाना है और फिर आपको यह entries क्या करना है entries जो 1, 2 थी उनमें कुछ भी निकाना हर element में अगर entries 1 और 2 है तो यहाँ पर आप 2 भर सकते हो 1 भी भर सकते हो और 2 भी भर सकते हो दोनों चीज भर सकते हो 3 होते तो जैसे आपके पास 0, 1, 5 ऐसे होता तो तो यहाँ पर 3 के 3 element भर सकते थे तो यहाँ पर आप यह तो 1 भर सकते हो या 2 भर सकते हो सेम यहाँ पर भी आप दोनों element में से कोई सा भी भर सकते हो यहाँ पर भी यहाँ पर भी यहाँ पर भी यहाँ पर भी तो permutation का मतलब यही होता है कि पहले तो आप चीजों को case-wise लिख लो भी जैसे कि यहाँ पर आप one or two दोनों के दोनों भर सकते हो, और फिर चीजों के क्या कर दो, multiplication, अना एक ही काम को करने के अलग-अलग तरीके add होते, यह है permutation का मदलब, एक ही काम को करने के अलग-अलग तरीके add, बहुत है यहाँ पर 1B भरा जा सकता है, बहुत है। कि अलग-, फिर अगर आपको जब answer निकालना होता है, तो उन सब तरीकों के क्या करदो Multiplication जितने भी case बने उनकी multiplication करदो 2 गुना 2 गुना 2 गुना 2 गुना 2 गुना 2 तो भीया ये 2 की पावर 6 हो गया 2 की पावर 6 और 2 की पावर 6 होगा 64 क्या होगा 64 64 होगा बेटा अच्छा क्यों से कर लीजिएगा Option C correct है तो बच्छो अपना next question देखते हैं इसमें बोल रहा है कि A कोई matrix है and A plus A transpose I के बराबर है then value of alpha is आपको alpha की value बताने तो ये आपकी next type है सब type के question में ले रहा हूँ सारे important है तो बच्छा एक unknown है मैं आपको बता चुका हूँ बेटा alpha एक unknown है और एक unknown एक equation से आता है equation दे रखी है और दो unknown दो equation से आते हैं तीन unknown तीन equation से आते हैं maths का सबसे बड़ा concept यही होता है तो alpha एक unknown है एक unknown एक equation से आएगा equation पहले से दे रखी है मदब इसको आप पहचानो और इसको लेके चलो आगे A plus A transpose I के बराबर है इसका transpose कर दो बेटा तो ये cos alpha है cos alpha minus का sin alpha और बेटा यहाँ पे sin alpha और यह आपका cos alpha transpose में होता क्या है आपको अच्छे से पता है पहली रो पहला column बन जाता है दूसरी रो दूसरा column बन जाता है is equal to i is equal to i अब बै कुछ भी नहीं करना है इनको जोड़ना है जोड़ दिखरा है साफ साफ ये भी 2 by 2 का है बेटा ये भी 2 by 2 का matrix जुड़ रहे हैं जोड़ दो जोडने पे cos alpha cos alpha जुड़ेगा 2 cos alpha आएगा माइनस sin alpha plus sin alpha जुड़के 0 आ रहा है sin alpha minus sin alpha जुड़के 0 आ रहा है cos alpha plus cos alpha 2 cos alpha बहुत अच्छा क्योशन है बार-बार कह रहा हूँ इसको कर लीजिएगा आई क्या होगा आपका 1001 identity matrix आपका क्या होगा 1001 अब यह आपको कुछ नहीं करना आपको alpha चीए था तो 2 matrix equal होते हैं तो उनके corresponding element बराबर होते हैं तो 0 is equal to 0 लिखके कोई फाइदा नहीं होने वाला है तो फाइदा किस से होने वाला alpha चीए तो 2 cos alpha को 1 के बराबर लिख लो 2 cos alpha को किसके बराबर लिख लो 1 के बराबर alpha की value 1 by 2 cos alpha की value किसके बराबर आगी cos alpha की value बेटा 1 by 2 के बराबर आ गई alpha मैं कितना ले हूँ ताकि 1 by 2 आए इन में option पे चलते है option पे चलते है alpha अगर तुम pi by 3 लेते हो alpha अगर तुम pi by 3 लेते हो तो आपका ये 1 by 2 आता है या फिर आप ये भी कह सकते हैं इसको alpha is equal to cos inverse 1 by 2 और alpha is equal to pi by 3 तो option पेटा यहाँ पे B correct होता है B पे metric मार चुका हूँ तो पेटा ये काफी अच्छे-च्छे question है type wise है एक-एक को ध्यान से करिएगा next question पे चलते तो बच्छो अपना next question देखते है इसमें बोल रहा है कि if a matrix A is both symmetric and skewes metric then A is necessarily A कि वो एक diagonal matrix होना चाहिए zero matrix होना चाहिए square matrix होना चाहिए identity matrix होना चाहिए बेटा ये क्योप्सिन में बहुत प्यारा है मैं आपको बता दू अगर कोई matrix excuse metric और symmetric एक साथ है तो ऐसा possible तभी हो सकता है जब वो एक zero matrix हो साथ में square भी हो zero square matrix zero square matrix तो मैं आपको काफी सारे type के हापे MCQ करवा चुका हूँ important थे सारे और बेटा मैं आपको बता दू आपको MCQ relations and functions के भी channel पर मिल जाएंगे मैं बना चुका हूँ video और आपको inverse trigonometric functions के भी MCQ मिल जाएंगे वीडियो बना चुका हूँ और बेटा काफी सारे assertion region based questions भी मैं यहाँ पर channel पर बना चुका हूँ अच्छे से case study भी मिल जाएंगे बेटा काफी सारे मतलब के आपको full material मिलने वाला है आपको 2022 से 2023 के exam के लिए full material और काफी important अच्छे concepts के साथ ठीक है तो video को like जरूर कर दो चैनल को subscribe कर लो और friends के साथ video share कर दो thank you बेटा